नेपाल में प्रधानमंत्री ओली के इस्तीफे पर सस्पेंस जारी है। उन्हीं की पार्टी के नेता प्रधानमंत्री के इस्तीफे की मांग पर अड़े हुए हैं। शनिवार रविवार के बाद भी ओली ने अपने मुख्य विरोधी पुष्प कमल दहल प्रचंड से बातचीत की, उन्हें मनाने की कोशिश भी की, लेकिन नतीजा नहीं निकला। ओली को सिर्फ इतनी कामयाबी मिली कि प्रचंड मंगलवार को भी बातचीत के लिए तैयार हो गई। ओली सरकार बचाने के लिए चीन भी एक्टिव है। वहीं नेपाल में चीन की अम्बेसडर हाउ यांग की लगातार नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी एनसीपी के नेताओं से बातचीत कर रही है। ओली और प्रचंड के बीच बातचीत दोपहर में शुरू होगी। सोमवार को बातचीत हुई, लेकिन इसकी जानकारी मीडिया को नहीं दी गई। सिर्फ इतना बताया गया कि दोनों नेता मंगलवार को बातचीत जारी रखने पर सहमत हो गए हैं। लिहाजा आज होने वाली बातचीत पर भी सभी की नजरें रहेंगी। वहीं सूत्रों के मुताबिक प्रचंड ने ओली से साफ कह दिया है कि उनको इस्तीफा देना होगा। हालांकि एक धड़ा ऐसा भी है जो चाहता है कि सरकार बच जाए, इसीलिए समझौता कराने की कोशिशें भी जारी हैं। अगर ओली और प्रचंड के बीच मीटिंग में कोई फैसला नहीं होता तो यह माना जा सकता है कि कल यानी बुधवार को होने वाली स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग अहम होगी। इस कमेटी में 40 मेंबर हैं, 30 से 33 ओली का इस्तीफा मांग रहे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, एनसीपी की तीन कमेटियों में से किसी में भी ओली को समर्थन हासिल नहीं है। लिहाजा ज्यादा संभावना यही है कि अगर ओली और प्रचंड के बीच समझौता नहीं हुआ तो प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना ही पड़ेगा। माना जा रहा है कि अगर ओली ने इस्तीफे से इनकार किया तो पार्टी टूट जाएगी। एक गुट ओली और दूसरा प्रचंड के साथ चला जाएगा। वहीं सूत्रों के मुताबिक रविवार को प्रचंड ने ओली से पार्टी अध्यक्ष पद छोड़ने को कहा ताकि सरकार बचाई जा सके। आपको बता दें कि पार्टी नेता कई मुद्दों पर ओली से नाराज भी हैं। प्रधानमंत्री कोविड 19 से निपटने में नाकाम साबित हुए, भ्रष्टाचार के आरोपों पर कार्यवाही नहीं की। एक बेहद अहम मुद्दा भारत से जुड़ा है। पार्टी नेता मानते हैं कि सीमा विवाद पर उन्होंने भारत से बातचीत नहीं की। वैसे भी ओली पार्टी के तीनों प्लेटफॉर्म्स पर कमजोर हैं। सेक्रेटरीट, स्टैंडिंग कमेटी और सेंट्रल कमेटी में उनको समर्थन नहीं है। पार्टी के नियमों के मुताबिक अगर इन तीनों प्लेटफॉर्म पर नेता कमजोर होता है तो उसका जाना तय है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.